नीतीश कुमार जी बिल्कुल हताश हो गए हैं। इनका जो तंत्र है, जो इतना पैसा लगा के हेलीकॉप्टर और ड्रोन की मदद से शराब माफियाओं पे नकेल कसने की बात कर रहा था, क्या वो विफल हो गया है? और हो गया तो फिर मानते क्यों नहीं है? मुझे संवेदना है उस परिवार का जिसने अपने लोगों को खोया है। ग्यारह व्यक्तियों का मृत्यु की, की मृत्यु हो गई है, पैंतीस लोग संघर्ष कर रहे हैं जीवन से, चौदह लोगों की आंख की रोशनी चली गई है।
Bihar में शराबबंदी कानून तकरीबन कई वर्षों से लागू है, लेकिन फिर भी Bihar में हर बार जहरीली शराब से कई लोगों की मौत हो जाती है। और हाल के दिनों में ही, यानी कि कल परसों से ही जो सारण जिले में मौत का सिलसिला जो जारी है, वो जहरीली शराब की वजह से लगातार कई लोगों की मौत हो गई है, तो कई लोगों ने अपने आँख की रोशनी भी गंवा दी। इसको लेकर हमारे साथ बात करने के लिए हैं लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के प्रदेश प्रवक्ता हैं प्रोफेसर डॉक्टर विनीत सिंह। तो कैसे देखते हैं, शराबबंदी कानून लागू है, फिर भी कई लोग कई लोगों ने अपनी जान गंवा दी है जहरीली शराब पीने की वजह से, और मुख्यमंत्री कहते फिर रहे हैं कि Bihar में शराबबंदी कानून है और पूर्ण शराबबंदी।
ये खबर बहुत दुखद है और <clears throat> मुझे बहुत मर्माहत करती है। ये पहली बार ये घटना नहीं घटी है। आए दिन छपरा में या मुजफ्फरपुर हो, मोतिहारी हो, Bihar के हर ज़िले में ये घटना घटती रहती है। मुझे संवेदना है उस परिवार का जिसने अपने लोगों को खोया है। ग्यारह व्यक्तियों का मृत्यु की, की मृत्यु हो गई है, पैंतीस लोग संघर्ष कर रहे हैं जीवन से, चौदह लोगों की आंख की रोशनी चली गई है। सवाल यही है कि क्या नीतीश कुमार जी बिल्कुल हताश हो गए हैं? इनका जो तंत्र है, जो इतना पैसा लगा के हेलीकॉप्टर और ड्रोन की मदद से शराब माफियाओं पे नकेल कसने की बात कर रहा था, क्या वो विफल हो गया है? और हो गया तो फिर मानते क्यों नहीं है? आप यकीन मानिए विशाल जी कि <clears throat> बिना पुलिस के तंत्र के और बिना भ्रष्ट नेताओं के मिली भगत के ये शराब माफिया कुछ नहीं कर सकते हैं। आप जाके देखिए उस जगह पे जहाँ ये घटना घटी है, वहाँ के सारे स्थानीय लोगों को ये बात मालूम होगी कि यहाँ पे ये कच्ची शराब बनती है, नकली शराब बनती है। क्या पुलिस को नहीं मालूम होगी? पुलिस को धन उगाही के लिए कर दीजिए तो हर गली हर घर में घुस जाते हैं। क्या उनको ये कंट्रोल नहीं हो सकता है? क्या ऐसे माफियाओं को पकड़ा नहीं जा सकता है लोग? तो पकड़ें कैसे? क्योंकि ये नकली, ये शराबबंदी के नाम पे जो ये एक समानांतर अर्थव्यवस्था खड़ा किया गया है, जो पैसा जो आता है जिसका कोई ऑडिटिंग नहीं, कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं होती है, वो पैसा इन नेताओं के और इस पार्टी के पॉकेट में जाता है। तो नीतीश कुमार जी का कहना कि शराबबंदी है वो बिल्कुल कोरा बकवास है। और मैं आज बहुत दुख होकर बोलता हूँ, बहुत दुखी होकर ये बात कर रहा हूँ, क्या नीतीश जी अब भी Bihar की गद्दी नहीं छोड़ सकते हैं क्या? अब नहीं होता इनसे किसी और को मौका दे, क्योंकि ऐसे कितनी जानों के आप अपना सौदा करेंगे और कब तक कुर्सी बचाए रहेंगे? कभी आपने चित्कार सुना है? और सबसे हास्यास्पद बात विशाल जी मैं बताता हूँ कि सुनने में आया कि पुलिस कहती है कि हमारे पास ऐसे टूल्स नहीं हैं कि हम पकड़ सके कि आपने जहरीली शराब पी है या असली शराब पी है। पुलिस, आपके पास इतना पैसा है और आप ऐसी बात करते हैं? तो विफल सरकार, विफल पुलिस और हम और आपके जैसे लोग जो हैं परेशान हो रहे हैं।
शराबबंदी से जब भी मौतें हुई हैं तो मुख्यमंत्री कहते हैं कि कुछ लोग गड़बड़ी करने वाले होते हैं, तो क्या इस पर क्या
अरे गड़बड़ी करने वाले जो भी एंटी सोशल एलिमेंट हैं, तभी तो पुलिस क्यों बनी है? पुलिस तंत्र बनाने का कारण क्या है कि आप अच्छे लोगों की सुरक्षा करें और जो समाज में जो बुरे लोग हैं उनको पकड़िए आप। तो पुलिस अपने काम के प्रति और उनकी नियति और नीयत अगर साफ होगी तो ये सब घटनाएं नहीं घटेंगी। और तो और सुनने में आया कि डीएम सारण साहब कहते हैं कि मुआवजा नहीं मिलेगा। अरे भाई, आप वेलफेयर गवर्नमेंट हैं, यहाँ पे सरकार है आपकी, यहाँ के नागरिक हैं, वो आपको हो सकता है कि आपको टैक्स पे करते होंगे या आपको वोट भी देते होंगे, तो आपकी नैतिक जिम्मेदारी नहीं बनती है कि आपके गलती के कारण कोई जहरीली शराब पी गया और मर गया तो उसके परिवार वालों को आप मुआवजा दें। ये तो बड़ी बेवकूफ़ी और बड़ी हास्यास्पद बात लगती है।
आपका ये कहना है कि कहीं ना कहीं पुलिस प्रशासन की मिली भगत है इसमें, नेता मंत्री मिले?
बिल्कुल विशाल जी, ये जो ये जो <clears throat> ये जो <clears throat> कहते हैं ना कि तीनों जो तंत्र है, नेता का, पुलिस का और ये शराब माफियाओं का, ये तीनों जो चीज़ है ना, यही सब चीज़ पूरे समाज में इस तरह की विकृति फैला रही है। चाहे बालू खनन माफिया हो, चाहे शराब माफिया हो, उन पे आप नकेल कसिए, देखिए हर चीज़ें अपने आप शांत हो जाएंगी।
आप क्या मांग कर रहे हैं अपनी पार्टी की ओर से सरकार से?
लोक जनशक्ति पार्टी, मैं बता दूं, रामविलास के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान जी, जब ये शराबबंदी लागू हुई थी, हालांकि हम विपक्ष में थे, फिर भी हमने इस मुहिम का समर्थन किया था, क्योंकि हम जानते हैं और मानते भी हैं कि शराब पीना किसी भी सिविलाइज समाज के लिए उचित नहीं है। लेकिन जिस तरह से शराबबंदी के लिए चीज़ों को <clears throat> चीज़ों को संसाधनों को दिया गया है, जिस तरह से सरकार और पुलिस ने इसको एक कमाई का जरिया बना लिया है, हम उसके धूर विरोधी हैं। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी कहते हैं कि अगर आपको लागू करना है तो बिल्कुल अपनी नीयत साफ करके और तरीके से लागू करें, और नहीं तो इन सब चीज़ों का लागू करने का जो ढोंग जो है बंद करें।
आपके नेता हैं चिराग पासवान, लगातार पीड़ितों से मुलाकात करते हैं, तो क्या छपरा भी जाएंगे?
बिल्कुल जाएंगे। और हम तो, मुझे लगता है कि अगर सार्थक विपक्ष की भूमिका में कोई भी नेता है और कोई भी पार्टी है तो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान जी और हमारी पार्टी लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास है। सबसे पहले हम पहुंचते हैं, कंसिस्टेंटली पहुंचते हैं। हम बिल्कुल जाएंगे उस परिवार के पास। देखिए, हम सरकार में नहीं है, हमारी कुछ सीमाएं, हम वहाँ पहुँच सकते हैं, उनको संतावना दे सकते हैं, उनके लिए कुछ मदद कर सकते हैं। लेकिन जो संसाधन सरकार के पास है, यंत्र है, तंत्र है, जैसी मदद सरकार कर सकती है वैसा कोई भी पार्टी, कोई भी व्यक्ति नहीं कर सकता है।
लेकिन आपने सवाल पूछा है तो चिराग पासवान जी कल आ रहे हैं और मुझे लगता है कि परसों या उससे एक दिन बाद कार्यक्रम जरूर बनेगा।
सरकार से मांग कर रहे हैं कि जो पीड़ित हैं उनको मुआवजा मिले, उनको सहायता की जाए।
मैं तो कह दिया विशाल जी कि जो आपके प्रदेश के नागरिक हैं, जो आप यहाँ पे रहते हैं, हो सकता है कि आपके टैक्स पेयर हों या कारण कुछ भी हो, दोषी तो आप ही हैं ना कि आपकी पुलिस, पुलिस बनाने का कारण क्या होता है कि कोई भी जो, जो असामाजिक गतिविधियां हैं उन पे नकेल कसा जाए। तो ये सब चीज़ें अगर ना बांस होता ना बांसुरी बजती, अगर ये उत्पादन ही ना हो जहरीली शराब का तो लोग पिएंगे कैसे? इन चीज़ों पे ध्यान देना जरूरी है।
तो ये थे लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के प्रदेश प्रवक्ता डॉक्टर विनीत सिंह, जिन्होंने जहरीली शराब से हुई मौतों पर सीधे तौर पर नीतीश सरकार को घेरा है और कहा है कि जिन लोगों की मौत हुई है उनके परिजनों को कहीं ना कहीं मुआवजा दिया जाए सरकार की ओर से, और हमारी पार्टी भी हर संभव उनका मदद करेगी। और राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान भी जल्द ही Patna आ रहे हैं और उसके बाद चिराग पासवान और उनके साथ तमाम जो उनके कार्यकर्ता नेता है वो सारण जाएंगे, छपरा जाएंगे और जो पीड़ित परिवार है उनसे मुलाकात कर हर संभव मदद करने का भी प्रयास करेंगे। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहें The HD NEWS के साथ और देखते रहें the HD news.
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।
अगर आप भी यूपीएससी या जेपीएससी परीक्षा में सफल होना चाहते हैं तो अभी ज्वाइन कीजिए द प्रयास इंडिया रांची को। द प्रयास इंडिया रांची में आपको best faculty, counselling sessions, study material के साथ टेस्ट सीरीज की भी व्यवस्था उपलब्ध है। तो देर किस बात की, अभी ज्वाइन करें द प्रयास इंडिया रांची। और अधिक जानकारी के लिए आप eight three five five nine five one six zero three पर कॉल करें या फिर द Prayas India dot com पर विजिट करें।